Assalamualaikum guys, कैसे आप सब उमीद है कि आप सब टीक होंगे, खेर खेरियत से होंगे आज हम the most expensive DIY बनाएंगे कैसे इतना ये expensive है, किसली इतना expensive है तो मैं आपको वीडियो में बताती हूँ कि कैसे ये expensive है DIY को बनाने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए होंगी जिसमें आता है glue gun, glue gun sticks, acrylic paint और ice cream sticks जिसमें small भी चाहिए होंगी और large भी चाहिए होंगी और craft glue, that's it और ये सारी चीज़ें पोचाहिए होंगी मैंने वीडियो में कम कम दिखाई हैं लेकिन इसमें काफी ज़्यादा चाहिए होंगी मेरे जो बड़े sticks यूज़ें वो तकरिबन 10 से 11 या इससे भी ज़्यादा यूज़ें होंगे small जो है वो भी इसे तरह 10 या 11 या इससे ज़्यादा यूज़ें होंगे हमने बड़े ice cream sticks का square बना रहेना है और same process से हमने चोटे ice cream sticks हैं उनका भी square बना लेना है कर दो झाल बना रहे हैं झाल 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 कर दो कर दो झाल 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 स्टेप हमारा यह है कि हमने पूरे जितने भी स्क्वेर बनाए हैं उनको ब्लैक पेंट करना झाल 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 स्टेप हमारे सारे स्क्वेर पेंट हो गए है अब हमारा तर्ड स्टेप है ग्लिटर करना हमने ग्लिटर को कुछ इस तरह यूज़ करना है कि क्राफ्ट ग्लू लेके उसमें ग्लिटर को मिक्स करेंगे और देन हम उसको अपलाए करेंगे झाल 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 यह मैंने जो फ्रेम दिखाए हैं यह बहुत कम दिखाए हैं क्योंकि यह पूरे वाल को कवर नहीं कर सकते इसके लावा मैंने बहुत सारे बनाए हैं यह तो सिर्फ वीडियो के लिए मैं आपको दिखाए हूँ ताकि आप प्रोसेस सिर्फ समझ लें फ्रेम जो बनाने हैं वो बहुत सारे बनाने हैं यह वाल पे डिपेंट करता है के वाल कितना बड़ा है और कितना चोटा हाई गाईज तो मैं इस वक्त ना लाइव वाइस ओवर कर रही है तो पिछी से जेतने भी आवाजे आ रहे हैं और को इग्नोर कीज़ेगा प्लीज तो यह मेरी अम्मी के कमरे का वाल है और इसके लिए मैंने सारी डियाइवाय बनाई है बड़ी एदिये लिए तो और यह नीचे से काफी खराब हो गया था तो मैंने सोचा क्यों ना इसके लिए कोई अच्छे सी डियाइवाय बनाई जाए जिसके साथ यह कवर हो जाए इसके लिए मैंने यह सोचा है क्योंकि यह तो इसके उपर गर मैं वह फ्रेम लगाऊंगी तब भी नज़र आएगा इसको मै कंचे करना की कोशिष करोंगे जैसो के साथ अगर एसस के साथ टीक हूआ तो ठीक है वरना पहली साना मेरे जिसके सारा इसके प्लान न hä कैसारा बिगड़़ जाएगा तो यह सारी यह यह सार्य मैं हटाऊंगी और इसके उपर मैं जैसroe्चे लगांगी थींवाय कं यह सान एड दे अण ओपर तक इस पूरे वाल को मैं कवर करोंगी और मेरा ये डिय वाय जिसकी मैंने है पहली वीडियो अप्लोड कर दी मैंने चोटी यत के लिए बनाया था और ये वाल जो है इसके लिए मैं बड़ी ही लिए बरी पूरा दिय वाय करोंगी इसा नली एक अपर गले आप सबको मेरी तरफ से एडवांस में इद मुबारक आप सीजाओा एकल आप से एकी है टब आप से एकी है एक मेंoms से एकी है अ कियास में मुबाएए एक पूह को पोढ़ शृफाँ से एकी है यह हो गया है कंप्लीट मैंने जैसो के साथ इसको ठीक कर ली है और यह बहुत ही बेतर हो गया है तो इसके उपर अब हम फ्रीम लगाएंगे प्रीम लाओंगे प्राइब प्रीम लिया है तो इसके प्राइब के लिए मैं ज्सके जहें एम लेणगे ने जचेप़ लेगा है अजय के पूल कर दो पिछिए हैं क्यूंकि काम बहुत जादा दा तो मैंने अपनी पडोसी दोस्त को बिला लिया मैंने कि मेरे साथ कुछ हेल्प करा दो तो उसने आठी कि मैं कर दूंगी हेल्प उसने भी हेल्प की लेकिन फिर भी पूरा होने का नाम नहीं ले रहा था मैंने और आइस-क्रीम स्टिक्स और ग तो मुझे नहीं लगता कि यह पूरा ओपाएगा एट देंड तक क्योंकि मैं इस पे पिछले दिनों से बहुत जादा काम कर रही हूं लेकिन यह जो है कंप्लीट होने का नाम नहीं ले रहा तो मुझे लगता है कि यह पूरा नहीं हो सकेगा तो मैं कोशिश करूँगी कि आज इतना कर लूँ यह दर्वाजे तक लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह होगा पूरा यह जो paint नहीं इस पे इतना time नहीं लगा जितना इस glitter पे लगा यह glitter लगाते में बहुत टाइम लगता है तो मैं इसको कोशिश करूँगी इतना पूरा कर लूँ लेकिन यह पूरा नहीं हो पाएगा अज अगर यह इतना नहीं हुआ लेकिन पिर मैं इत के बाद इसको पूरा करना हूंगी इत के बाद मैं इसको complete करूँगी वहां तक और पिर मैं इसको short या किसी और वीडियो में आपको पूरा दिखाऊंगी इंशाल्ला यह माशालला माशालला अभी से बहुत प्यारा लग रहा है जब यह पूरा होगा तो कैसे लगेगा इंशाल्ला जब यह complete होगा तो मैं complete वीडियो पूरे room के आप सब के साथ share करूँगी इंशाल्ला कल इद है इसलिए मैंने बस जल्दी से upload कर दिया और आप सब को चांद रात मुबा रखो तो गाईस आपको मेरा यह idea कैसा लगा अच्छा लगा हो तो like share and subscribe करना ना भूलना तब तक के लिए लाफेस अच्छा लगा हो तो